आपका फिर से स्वागत है मैं आज आपको बताने वाला हूँ chronic fatigue syndrome ऐसे एक बिमारी कि जिसके बारे में लोगों को जानकारी है नहीं मगर लोग सफर कर रहे हैं उनको problem है इसमें होता क्या है कि उसमें थकान आती और छे महने से थकान बिना वज़गी है कोई वज़ग नहीं है कोई कामकाश नहीं किया कोई मेहनद नहीं किया हुआ है या कोई श्रम नहीं किया है उसके बाद में थकान है और छे महने से ज़दा थकान है तो हम बुलते कि नहीं उसको chronic fatigue syndrome है ये 20-40 साल के उमर में ज़्यादा होती दिखाई देती है महिलाओं में ज़्यादा है और 1-10, मतलब एक हजार अबादी में 1-10 लोगों को ये बिमारी हो सकती है तो इसमें क्या-क्या होता है तो एक है कि 6 मेने से ज़्यादा होना चीए शुरुवात कहां से होई ये पक्का बोल सकते हम कि शुरुवात कहां से होई बहुत काम करने के बाद में ठका नहीं ऐसा नहीं होता मतलब बिना काम करके भी ठका नहीं थी फिर आराम करने से फायदा नहीं होता और कामकाच करने में उससे बाधाय आती तो ये उसके प्रमुक लक्षन है और अभी मैं आपको बताने माला हूँ आठ लक्षन और आठ में से यदि चार प्रेजेंट है तो फिर वो उसका डियाग्नोसिस पक्का होता है और आठ में से चार कुंसे कुंसे तो मैं आपको आठ गिनाता हूँ नंबर एक भूल जाना भूलकड़ पना आना बिच बिच में और काम में मन केंद्रित ने होना लक्ष बिचलित हो जाता है नंबर एक नंबर दो गले की खर्राश नंबर तीन दर्द देने वाली लिंफ नोट्स लिंफ नोट्स तो वो लिंफ नोट्स में दर्द होते रहता है नमबर साथ, नीन के बाद में जोशला महसूस नहीं करना, या ताश्री महसूस नहीं करना, या उत्सा महसूस नहीं करना, अन्रिफरेशिंग स्लीप, और नमबर आठ, बहुत श्रम करने के बाद में, इसका करना क्या है, उत्सा नहीं है, कामकाश करने में मजा नहीं आ रही, लक्षे किंद्रित नहीं हो रहा, कामकाश में बाधाय आ रही है, और 6 मेने से चालू है, इसका कोई पक्का यलाज जैसा नहीं है, कि उसकी दवा दीजे, उसका यलाज हो गया, इसके साथ में दिप्रेशन असोसियेटर है, तो हमें एंटी डिप्रेशन की गोलियां, दवाईयां दे सकते हैं, जिससे डिप्रेशन अच्छा हो सकता है, मगर बाकी समझो, पेन है, तो पेन किलर समझे सकते हैं, कुछ समय तक, मेन चीज जो है, वो है कि इसको सप्पोरट्यू, जो है, सप्पोरट्यू साइको थेरपी, या हम उसको, CBT, मतलब Cognitive Behavior Therapy, या हम Self Hypnotherapy उसको सिखा थे, उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम से हैं, जिन्देगी जिने में, उसके बारे में चर्चा करते हैं, और कुछ सप्पोरट्यू, एंटिडिप्रेसेंट देते हैं, तो उसमें फायदा होता है, यूजिल इसका जो है, सब मतलब investigation करना जुरूरी है, क्योंकि ऐसा है कि हम कोई मतलब, यह हमको देखना पड़ता है, कि हम कोई physical problem से दिल नहीं कर रहे हैं, तो उसका हम पुरा check-up कर लेते हैं, शुगर, मतलब diabetes है, क्या शुगर बढ़ी ही, क्या blood pressure बढ़ा है, क्या बाकि और कुछ, सब पूरा scanning body का कर लेते हैं, पूरी investigation जाच परताल करने के बाद में, जब सब report normal आते हैं, तब हम बोलते कि नहीं, और 6 मेने से ज़्यादा है, तो यह इसका हिलाज होना जरूरी है, और काफी सारे लोग हमारे आजुबाजों में रहते होंगे, कि जिनको यह problem है मगर उनको मालूम है कि यह problem है, यह बीमारी है, जरूरी वीडियो आपके ग्रूप में share करो, facebook के, whatsapp के ग्रूप पर share करो, आपको अच्छा दागा तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, बे लाइक होना है, उसके पर click करो, ताकि मेरे वीडियो के notification आपको सबसे पहली बार आ जाएंगे, हमारा जो motive है, वो है, और mission हमारा है कि सब के लिए मांजिक स्वास्त्य और देसन मुक्त भारत, इसमें आपका भी हाथ लग जाएगा, thanks for watching.